हेलो दोस्तों जैश्रीम हाकाल मैं सार्थक शिकला आप सभी का स्वागर्थ करता हूं यूट्यूब चैनल इस्टेडिविच शिप्रातिरे पर फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है मैथ्स में HCF and LCM जी हां दोस्तों HCF and LCM के पहुत सारे questions पूछे जाते हैं अब आप सोचेंगे HCF और LCM निकालना कौन सी बड़ी बात है हां तो दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है बहुत आसान होता है लेकिन इसमें कहीं परकार के questions पूछे जाते हैं जिसके बारे में आपको यह नहीं पता होता है कि उसमें HCF और LCM के rules लगते हैं हम उस question को यह समझते हैं किसी chapter से related average से related है या किसी और subject से related है या फिर अपन यह सूचते हैं कि friends यह किसे ना किसी topic के अंतर गताता है वो questions HCF और LCM के होते हैं अब चलिए देख लेते हैं कि कितना आसान होता है उन questions को solve करना है लेकिन उससे पहले हम पहले जान लेता है कि HCF और LCM होते क्या हैं English में इसका full form क्या होता है Hindi में इसे क्या कहते हैं और इसे क्यों use किया जाता है चलिए दोस्तों तो शुरुआत करते हैं हम हमारे lecture स्टार्ट करते हैं जितने भी नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और अगर वीडियो पसंद आया आप सभी को तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों क्या शेयर कीजिएगा चलिए दोस्तों तो सबसे पहले हम बात करते हैं hcf की hcf का full form क्या होता है hcf का full form क्या होता है hcf का full form होता है highest common highest common factor है ना इसे इंग्लिश में highest common factor कहते हैं और हिंदी में इसे महत्तम समावर्तक कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों महत्तम समावर्तक जैसे मैं आपको समझाता हूँ कि इसको निकालते कैसे बड़ा ही आसान है माल लीजिए 24 और 36 आपके सामने दिया हुआ है क्या दिया हुआ 24 और 36 आपसे बोला इसका एच्छे हो था यह आप लोग क्या करते हैं इसको ऐसे लिखकर पहले दोनों का अलग-अलग जाएकर यह कॉंपिटिशन है हम 12 या हम सेकंड क्लास की सॉल नहीं कर रहे है हम कॉंपिटिशन लेवल का HCF LCM सॉल कर रहे हैं तो यहां पर 12 तूजा 24 और 12 तूजा 36 अब ऐसा कोई सा टेबल है क्या जिसमें 2 और 3 एक साथ आते हो नहीं है ना तो आपका HCF क्या हो गया 12 हमको इसको कब तक सॉल करते जाना है जब यह एक टेबल में आते हो जब दो और तीन एक टेबल में आते ही नहीं है तो बस यह यहां पर जाके रुख जाता है यह हो गया आपका HCF बात खतम अब अगर बच्चे 2 से भी सॉल करते हैं कि पहले 2 को 24 से काटते हैं फिर 2 को 16 से 18 से काटते हैं तो फ्रेंट्स वो भी आ जाता है तब भी 12 भी आता है लेकिन मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि अगर 19 तक के टेबल याद हैं तो हर चेप्टर में शुरुवात से बुलता आता हूँ और हर मैस की क्लास में मैं यही बुलता हूँ 19 तक के टेबल याद नहीं कर सकते तो मैस पढ़ना छोड़ दो ठीके हां कैलकुलेशन ही नहीं हो पाएंगे आप लोगों से तो कोशन कप करोगे वेकेंसी घरते जाओगे कि एक के बाद एक के बाद एक हैं चलिए तो आप लोग 19 तक के टेबल याद कर यह हो गया HCF मतलब क्या जो नमबर दिये हुए है वो एक किसी नमबर से कटते जाने और जब तक कटने जब तक वो बंद ना हो जाए तो जैसे दो और तीन है दो तीन तो जाएगा ने किसी टेबल में तो यहाँ पर बारापका HCF हो जाएगा ठीके दोस्तों और इसे इंग LCM को इंग्लिश में क्या कहते हैं LCM को इंग्लिश में कहते हैं Least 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 common factor अब यह तो आप लोग समझी चुके हो कि Least common factor है मतलब सबसे छोटी संख्या है ना least मतलब सबसे छोटा common याने समान factor याने समावर तक तो सबसे छोटा नम्मर Least common factor अब मैंने जैसे कि आपके सामने लिख दिया भईया 4 और 5 है ना तो LCM कैसे निकालते हैं LCM ऐसे निकालते हैं टू टू जा फोर तो 5 तो 5 ही रहेगा भी यह तो बदलेगा नहीं इसमें तो friends अपन देखते ही नहीं कि दोने एक टेबल से आना इसे ही नहीं बस डिवाइट करते जाते हैं अब यह 2 से जाएगा नहीं वन आ गया यह पर तो 5 वन जा 5 अब हम क्या करते हैं इन तीनों का इंटू करते हैं क्या करते हैं इन तीनों का इंटू करते हैं तो 2 इंटू 2 इंटू 5 यह आया ना यह आपका LCM हो गया ठीक है दोस्तों हाँ यह आपका हो गया LCM ठीक है 20 ठीक है बस यह होता है LCM लेकिन असर यह इतना easy था तो हम लोग इसको क्यों सीख रहे हैं यह concept हमारे लिए जरूरी क्यों है है ना यही चीज़ सोच रहो ना क्योंकि मैं easy concept लाता ही नहीं हूँ यह बात आप जानते हो मैं questions जो exam में सीधे पूछे जाते हैं वही वाला लेके आता हूँ तो friends अब आप धीरे धीरे देखते जाना और इसके मैं questions करवाँगा आज और कल तो आप लगाते हैं दोनों वीडियो देखना आपको समझ में आएगा कि यार यह question तो हम कितनी बार देख चुके हैं पात सिकन में हो रहा है अभी यह question और हम लोग छोड़के आ जाये करते थे तीक है हाँ बिलकुल दोस्तों इतने easy questions थे जो आप लोग आसानी उससे देख कर घबरा कर छोड़ देते थे चलिए देखते हैं कि questions के से पूछे आते हैं और होता क्या आगे आगे है ना तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हमने पढ़ा था HCF क्या पढ़ा था दोस्तों हमने HCF अब मैं आपसे पूछता हूँ 24 का लिए आपसे पूछता हूँ 24 का वंट इफूर के फैक्टर बता वूट ऑठ्वा था फैक्टर के अचलिए आपको कब तक देखना 24 तक देखना एक कि 24 तक ऐसे कितने है नंबर जिससे की 24 डिवाइड होता है तो 1 से होता है, 2 से होता है 3 से होता है, 4 से होता है, 6 से भी जाता है 6 से भी जाता है, 24 8 से भी जाता है अब 12 से भी जाता है 24 से भी जाता है इसके अलावा और किसे जाता है कि 24 तो यह कितने हो गए एक दो तीन यह देखो एक दो तीन चार पांच छे शाट आठ याने कि 24 के अगर फेक्टर पूछे कि आपके 24 के कितने फेक्टर हो सकते हैं तो आपका आंसर होना चाहिए 8 यह question सीधा सीधा एक्जाम में आ जाता है बच्चे क्या करते हैं कि यह सोचते हैं कि यह किस से डिवाइड हो रहा है तो 8 से होता है 4 से होता है तो option में अगर 8 लिखा हो तो 8 पे मन से टिक कर देंगा 4 लिखा हो तो 4 पे टिक कर दें आपको यह निकालना है factor मतलब यह होता है कि 24 जो है यह किस-किस नमबर से डिवाइड हो सकता है तो कितने नमबर से डिवाइड हो सकता है 8 नमबरों से डिवाइड हो सकता है तो उसका factor क्या हो जाएगा 8 ठीके दोस्तों हाँ इसका HCF क्या रहेगा दोस्तों इसका HCF 24 ही रहेगा है ना इस चीज़को तो मालू में ना आप लोगों को कैसे आएगा आ है ना हाँ तो 24 का HCF क्या होगा आप मुझे ये बताइए है ना 24 का HCF निकाल कर भी देखते है अभी आप लोगों को मजा आएगा देखना ये जो 8 हाया है ना यह देखो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि 24 का अपन है ना HCF निकालते हैं, 24 का HCF उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको इस तरीके से बनाना पड़ेगा तो हम देखते हैं, 24 किस से जाएगा, 2 से जाता है तो 2 बन्जा 2, 2 तो 12 सा, है ना अब किस से जाएगा, अब किस से जाएगा, अब 3 से जाएगा है ना, 3 से जाएगा ना, तो 3 बन्जा 3 यहाँ पर एक नम्मर था, इसलिए पूरा सॉल हुआ, है ना दोस्तों तो 2 तूजा 4, 4 तूजा 8, 8 तूजा 24, 24 का HCF 24 ही रहेगा ठीक है ना, हाँ, बात समझ में आ गई, चली, अब आगे देखते हैं अब आप देखिएगा, दीरे दीरे आपको एक चीज़े को क्लियर होते जाएगा आप से पूछा जाता है, कि जो 15 नम्मर है, 15 के मल्टिपल में 15 का मल्टिपल, नम्मर ओफ मल्टिपल बताने आपको, ठीक है, 15 के आप लोगों से कोशन पूछा जाता है, नम्मर ओफ मल्टिपल बताई देखिए तो 15 hoffe 15 हो सकता है थीक है 15сте 15 हो सकता है तो बिल्कुल सही है दोस्तों चलते ही जायेगा आखरी में क्या है इन्फिनिटी याने आपका answer क्या होगा हर बार कोई सा भी नम्बर देदे इन्फिनिटी answer होगा है friends questions अब बदलेंगे दीरे दीरे है इस चीछ का ध्यान रखना रिपिटेड कोश्यंस अगर हर बार आने लग जाएं तो एक्जाम लेने का मतलब ही क्या है इन्फिनिटी आपका आंसर होगा जब आप से कुछ भी पूछा जाए कि इस नंबर का गुणा करते जाएं तो आपका आंसर क्या आएगा तो बताईए 15 का LCM निकाल के बताईए चलो देख लेते हैं वहीं अब आप सीख रहे हैं प्रैक्टिस तो कर दी रहे हैं जो मैं आप लोगों को बोल दूँ कि आप कर लो मैं बेठाओ तो याने पंदरा का LCM पंदरा और अगर आपसे नंबर of multiples पुछा जाते हैं इंफिनीटी ठीके दोस्तों हाँ बिलुकर चलिए अब देखते हैं आगे कि अभी तो एक नंबर था जब मैंने आप लोगों से फेक्टर पूछे थे अब मैं आपसे पूछता हूं 32 और 36 के फेक् पहले एक नंबर था अब आपको यह देखना है कि 32 और 36 किस-किस के टेबल में आते हैं एक साथ आने चाहिए है न सभी में आने चाहिए तो दोस्तों आपडिंदा आरोगों कि two में भी जाते हैं, four में भी जाते हैं, 32 और थर्टीकॉस इसके अलाओं तो youth, किसे में नहीं जाते हैं तो आप गलत हो, one के table में भी जाते हैं, इससों काँ ध्यान रखना one के table में भी 32 जाता है और 36 जाता है 2 के टेबल से भी 32 कर जागा 36 कर जागा और 4 के टेबल से भी 32 और 36 कैंसल हो जाएगे याने कि याने कि अगर आपसे पूछा जाएगे कि कितने factor होते हैं तो 3 factor होते हैं ठीक है हाँ बिल्कुल अब इनका HCF निकाल के बता दो दोस्तों HCF निकाल के बताओ Highest Common Factor है महत्तम समावर्तक 32 और 36 का तो आपको मैंने अभी बताया है कि वो नंबर लेना है जो एक साथ इनको काट दे तो आप लोग क्या करोगे सबसे पहले 2 से काट दो इसको चलो ठीक है दोस्तों आपके भी मन की बात रख लेनी चाहिए क्योंकि 4 का टेबल बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है 21-22 साल के हो गए है लेकिन किसी को 4 का टेबल नहीं आता है Confuse हो जाते हैं गड़ बढ़ा जाते हैं 19 तक के टेबल याद कर लो नहीं तो छोड़ दो पढ़ना ठीक है अब फिर भी मैं 2 से करके बता रहा हूँ करवाना नहीं चाहिए दूसरी क्लास के बच्चे नहीं हूँ आप ठीक है चलिए तो 2-1-2, 2-6-0, 12 ठीक है 2-1-2, 2-8-0, 16 अभी भी ये दो संख्या एक साथ किसी एक टेबल से जारी है वो है 2 2-8-0, 16 2-9-0, 18 क्या आपको इसे ऐसी संख्या है जो 8 और 9 को एक साथ टेबल में आती हो नहीं है तो 2-2-0, 4 आपका HCF हो जाएगा HCF क्या होता है जब ये दोनों संख्या ये दोनों संख्या किसी एक टेबल में आ रहे हो तो आ रहे थे पर ये दोनों नहीं आ रहे थे इसलिए यही पर गाड़ी आपकी रुख जाएगी और LCM में क्या होता है नीचे 1 जब तक नहीं आ जाए तब तक ये continuity में चलता रहता है ठीके बस इतना ही अंतर और कुछ भी नहीं ठीके तो 32 और 36 का HCF क्या हो जाएगा चार ठीके दोस्तों चलिए आगे देख लेते हैं आगे देख लेते हैं अब आपसे पूछा जाता है अब देखना confusion यहाँ पर थोड़ सा बढ़ जाएगा ठीके अगर आप लोगोंने लगातार क्लास नहीं देखी तो आप लोग वहाँ पर गड़बल करके आओगे ही आओगे एक्जाम में 10, 12 और 15 10, 12 और 15 का आपसे बोला जाएगा कि common multiple बताओ यह कि कौन-कौन से हो सकते हैं सबसे छोटा वाला common multiple बताना अब यह सर क्या होता है यह तो नई चीज़ सुनने में आ रही है तो आएगी सही ना क्योंकि आप लोगोंने पढ़ा ही नहीं ठीके आपसे पूछा जा रहा है एसा कौन से नमर है जो 10 से भी डिवाइड हो सकता है 12 से भी डिवाइड हो सकता है 15 से भी डिवाइड हो सकता है सबसे छोटा है ना मतलब जो सबसे छोटा नमर जो 10 से भी इंटू हो 12 से भी हो 15 से भी हो तो दोस्तों ऐसा होता है साहट कैसा होता है साहट होता है 10 6 जा 60 12 5 जा 60 15 4 जा 60 ठीक है बात समझ में आ गई यानि कि आपका आंसर हो जाएगा अगर least पूछा है सबसे छोटा ही पूछा जाता है वेसे तो सबसे बड़ा तो निकालने से रहे दोस्तों बहुत लंबा जाएगा आंसर तो सहाट आपका सबसे छोटा government multiple हो जाएगा किसका 10, 12, 15 का ये questions आते हैं है ना और अभी तो इससे भी भेहतरिन questions है जो कि मैं आप लोगों के लिए लेक आना वाला हूँ अभी last में और आखरी में कल की class में है ना दोस्तों हां और वो question सीधे exam में आते हैं लेकिन उसके लिए आपका क्या होना जरूरी पहले पहले आपका concept जो है वो clear होना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आपका concept clear नहीं तो आप questions नहीं कर सकते चलिए देख लेते हैं आगे next देखते हैं दोस्तों अ अब मैं आप से सीधा सीधा बोलता हूं अब तो आपको निकालना आ गया LCM HCF 20 सेकंड का समय भी दूंगा question लिख रहा हूं 25 50 और 25 50 और 75 का LCM बताईए क्या होगा दोस्तों बताईए LCM बताना है आपको जियां दोस्तों LCM बताईए दोस्तों क्या होगा 25 50 और 75 का LCM कि अचले बताईए बीच सेकंड है फटाफट कहतक होने वाले हैं होग चुके हैं चलिए अब देख लेते हैं हम देखते हैं कि इसका LCM कैसे निकालेंगे तो दोस्तों इसका LCM बड़े आसान तरीके से निकल जाएगा पहले तो हम सीधे-सीधे जो हमारी तरकीव है हम वेसे ही करेंगे भया 25, 50 और 75 जैसे हमने लिखा है 25 का टेबल आता होगा ज्यादा लंब तो 25, 50, 25, 30 ठीक है अब 1 इदर आ गया अब 2 से कार दो 2, 1, 2 यह तो कटेगा नहीं फिर 3, 1, 3 यानि 1 आखरी तक पहुझ गया अपन तो 25, 2, 50, 53, 150 यह हो गया आपका LCM काम खतम अब जिसने 2 से शुरुगात करी होगी उसको 2, 3, 5, 5, 5 करना पड़ा होगा जो की बहुत मज में आगे होगी की LCM 150 आएगा चलिए अब आगे देखते हैं है नहां बिलकुल अब आगे देखते हैं अगला कोशन है आपको इसी के HCF निकाल के बताने हैं यह तो आपने निकाल लिया था LCM 25, 50 और 75 का LCM निकाल के बताईए स्पने सॉरी HCF निकाल के बताईए CMS निकाल लिया हम लोगों ने दोस्तो चलिए बताईए 25, 50, और 25 का HCF निकाल के बताईए HCF क्या होताई दोस्तों? क्या होता है HCF अब बत आय Tá No Not है छलिए मैं फ्टा देता हां आप लोगो को इंतजार ने करूंगा ऐसा No Number जो इन तीनों से डिवाइड हो वो है 25 या 5 से भी करोगे ना दोस्तों तू भी आजागे लेकिन बहुत लंबा जाएगा क्यों करना हमको अमको competition पार करना है जो competition करते हैं उनको 56 का, 56 का इंटल का table आता है हम लोगों को अगर 25 के table नहीं आ रहा है तो वो तो ले नहीं सकते तो आपका answer हो गया 25 होगा HCF इनका HCF क्या हो जाएगा 25 काम खरता हम हाइस कौन फेक्टर आगा 25 ठीक है दोस्तों बात समझ में आ रही है चलिए अब एक easy question देता हूँ उमीद करता हूँ कि आप लोगो उसमें उस question को खुद बाखुद बड़ा नहीं दे हैं है ना बहुत आसान सा question है मैं आपसे पूछ रहा हूँ HCF है ना HCF पूछ रहा हूँ किसका 13 का 23 का ठंक से लिग देता हूँ दोस्तों 13 का 23 का और 31 का चलिए बताईए अब इसका HCF क्या होगा highest common factor ऐसा number जो इन तीनों को divide हो या इन से multiple में हो तो बताईए अब कौन सा number हो सकता है दोस्तों इसके question ऐसे नहीं है जैसे मैं आप लोगों को सामना भी दिखा रहा हूँ questions इसके अलग तरीके से पूछे जाते हैं लेकिन उसके लिए आपको पहले basic complete clear होना ज़रूरी है अगर यह नहीं आएगा तो आप questions नहीं कर सकते इस चीश का ध्यान रखिएगा और कोई भी teacher हो आपसे एकी चीश बोलेगा कि आपको practice तो खुदी करनी पड़ेगी नम्मर मतलब यह किसी से भी divide नहीं होते हैं इसलिए आपका HCF सिर्फ एक ही होगा वो है answer 1 आपका HCF हो जाएगा 1 क्यों? क्योंकि यह 13, 23 और 31 एक मात्र 1 के table में ही जाते हैं किसी के भी table में एक साथ नहीं जाते हैं HCF का मतलब यही होता है कि जो दिये गए नम्मर है वो किसी एक table से जाना चाहिए तो 13, 23, 31 किसी के भी table से नहीं जाते हैं सिवाए एक के तो आपका answer हो जाएगा 1 इसके लावा कुछ भी नहीं करना था दोस्तों चलिए आगे देख लेते हैं अब मैं आप लोगों से बोलता हूं कि LCM 20 सेकंड का समय भी दूँगा 20 नहीं 40 सेकंड का समय दूँगा क्योंकि आपको LCM और HCF दोनों निकालना होते हैं और मैं आपको सिखांगा कि HCF और LCM दोनों साथ में कैसे निकालते हैं देखें किसका आंसर आता है वी तरक वमित करता हूं आप लोगों क्या आज चुके होंगे चलिए देख लेते हैं कि कैसे करेंगे इसको बहुत आसान तरीके से करना सिखा रहा हूं दोस्तों ध्यान से देख लेना एक बार मैं जब भी आपको HCF, LCM दिया रहना तो सबसे पहले आप क्या निकालोगे सबसे पहले दूस्तों आप एक ही काम करना HCF निकालने की कोशिश करना क्या निकालने की कोशिश करना HCF 92 और 50 था ठीक है तो ये दोनों आप लोग क्या करोगे सबसे पहले तो 2 का table ही उठाओगे भूद अच्छे से जानता हूं आप लोगों को ठीक है आप लोग 2 का table ही उठाओगे सबसे पहले तो चलिए 2 का table ही उठा लेते हैं 2 4s are 8, 2 6s are 12, 2 25s क्या अब ये 2 से कट रहा है नहीं कटेगा ठीक है नहीं कटेगा अब ये 2 से क्या ये 3 से कट रहा है नहीं कट रहा है ये दोनो एक ही टेबल में जाने चाहिए तो नहीं जा रहे हैं ना 2 में जा रहे हैं ना 3 में जा रहे हैं ना 4 में ना 5 में ना 6 में ना 7 में ना 8 में ना 9 में ऐसे करते जाएं तो ये किसी के भी टेबल में एक साथ नहीं आते हैं तो आपका आंसर HCF सीधे सीधे आ गया क्या आ गया 2 आ गया HCF आपका यहीं आ गया अब LCM निकालने तक क्या करते है आखरी तक 1 आना चाहिए तो अब क्या करेंगे 2 से करेंगे 2 2s आ 4, 2 3s आ 6 और यह 25 वेसे लिख देंगे अब 3 से तो जाएगा नी 4 से जाएगा नी 5 से जाएगा 5 5 से 25 अभी भी 5 से जाएगा क्योंकि 23 तो कटेगा नहीं तो 5 वन्जा 5 अब बचा क्या आपका 23 तो 23 आप यहां लिख दो कि 23 वन्जा 23 अब आप 23 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 2 इंटू 2 करोगे तो आपका LCM हो जाएगा तेवी 100 जी हां दोस्तों इन सब को इंटू करने पर आपका आपका 2300 यह आपका LCM यानि कि आप लोग एक चीज बहुत अच्छे समझ गए कि जब भी HCF या LCM निकालने को हमसे पूछा जाए तो सबसे पहले हमको HCF निकाल लेना चाहिए और उसी के बाद में आपका LCM भी आ जाता है ठीक है दोस्तों अब चीज आप लोगों क्लियर हो रही होंगी दीरे दीरे कॉपी में वेवस्थित लिखना दोस्तों ताकि सिर्फ एक्जाम में जाके प्रेक्टिस करनी पड़े आप लोगों को ठीक है हाँ चलिया आगे देखते हैं आगे यह दोस्तों की एक ट्रिक होती है जैसे मैंने अभी आपको एक क्वेशन किया आपने लिखा होगा तो आप लोगों को समझ में आएगा पहला नमबर इंटु दूसरा नमबर आदा इंगलिश आदा हिंधी बोल रहा हूं मैं पहली संक्या गोणा दूसरी संक्या फर्स नमबर इंटु सेकर्ड नमबर इस इकॉल्स तो लसी एम इंटु हैं दोस्तों जी हाँ बिल्कुल सही समझाए आप ये क्ट्रिक है हमारा answer cross check करने की एक trick होती है अभी हमने इसके पहले वाला question क्या लिया था 92 into 50 याने पहला नमबर था 92 और दूसरा नमबर था 50 तो आप क्या करो इसमें आपको ने LCM निकाला था कितना? 2300 और HCF कितना निकाला था? 2 निकाला था 2300 into 2 करें तब भी ये 4600 ही आएगा इस तरीके साब एक्जाम में cross check कर सकते हो अपना answer इसको into करने पर भी यही आ रहा पहली संख्या और दूसरा रहा और HCF और LCM को भी into करने पर 4600 ही आएगा ये कब लागू होता है फ्रेंट? जब दो संख्या दी हो ठीक है दोस्तों दो संख्या दी हो तब ये लागू होता है ठीक है? उमिद करता हो आपको ये चीज़ समझ में आई होगी copy में लिख जरूर लेना क्योंकि ये बहुत important होता है आपको मालू में क्या किया जाता है? हाँ मैं बताता हूँ आप लोगों को एक्जाम में questions कैसे आते हैं? बताता हूँ देखो आपसे बोल दिया जाएगा की? देखो सामने देखते जाना ठीक है? पहला नमबर और दूसरा नमबर ये है, तीसरा नमबर ये है, आप इसका HCF बताइए या फिर या फिर आपसे ये पूछा जाएगा क्या? कि भाईया इस दो नमबर हैं, दूसरा नमबर find करना है और इन दोनों नमबर का LCM होगा 2300 और HCF होगा 2 अब आपको बताना है कि ये केस से निकलेगा, तो कुछ नहीं करना होता है यहाँ पर question मार की जगे पर x रख दो, ये into की संख्या इधर जाके divide में रख दो ठीक है? तो आपका answer बिल्कुल आज जाएगा 50, ठीक है दोस्तों? तो इस तरीके से question पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है? हाँ, इसलिए मैंने वो लिखवाया है आपको, ठीक है? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल, अगला सवाल आपको देखते हैं multiplication of HCF and LCM is 200, क्या दिया हुआ है? देखो friends, अब उसी के base पर देगा, ध्यान से देखना multiplication, multiplication में मैं direct into लगा रहा हूँ ना, multiplication of किसी नम्मर के HCF और LCM का multiplication करें तो कितना आएगा? 200 आएगा, जी हाँ दोस्तों, HCF into LCM करें तो 200 आएगा, आप से पूछा है कि दूसरा number find कीजिए second number find कीजिए कितना होगा? सेम वही है, आपके पास HCF, LCM into में है, कितना? 200 एक number आपको दिया रहेगा, क्या? second number find करना है, first number आपको दिया होगा कि चलो 10 है, आपको first number दे दिया कि 10 है, आपको second number निकालना पड़ेगा, तो अब आप क्या करोगे? अब आप ये करोगे कि भाया मैंने अभी समझाया था, क्या समझाया था? first number into second number is equals to HCF into LCM, ठीक है दोस्तों? अब HCF और LCM का into उसने दिया होआ है, कितना दिया होआ है दोस्तों? 200 कितना दिया होआ है? 200 इसमें आपको पहला number भी दिया हुआ है, 10, question mark है, question mark है याँ याने 10 into x is equals to 200, है ना? तो जब ये into में है, तो उदर जाता है, is equal to के तो divide में हो जाएगा, है ना? into की संक्या is equal to के उदर जाती है, तो divide में हो जाती है, ये 0 से 0 कट जाएगा, आपका बच्चे का 20, याने आप समझ में आगे, कितना आसान था, है ना? हाँ, बिलकुल, चलिए, याने कि आपके पास दोनों संक्या आगी, 10 और 20, चलिए अब एक काम करते है, 10 और 20 का LCM और HCF निकाल के बता दीजे मुझा आप लोग, friends, इसने भी अब तक हमारी पुरानी classes नहीं देखी है, मैंने बहु क्लियर करवाने के बाद ही, सारी चीजे लेखे आता है, बड़ी से बड़ी, ठीक है, तो बीच-बीच में जो जो concept आ रहे है कि into, जो है, is equal to के उधर जाके divide में कैसे हो जाता है, यह मैं बहुत बार पहली class में बता चुका हूँ, आप लोग देखिए, आपको समझ में आ ज जब आपसे बोलने हैं कि 10 और 20 दे दिया है, दो नमबर दे दिया है, आपसे बोला है कि HCF और LCM तो सबसे पहले क्या निकालते हैं, हम लोग HCF, क्या निकालेंगे HCF, ठीक है, हाँ, तो HCF ये 10 से जाता है, 10 बंज और 10 तूज आ, क्या ये दोनों संख्या किसी इक टेबल म जारी, नहीं जारी, तो HCF तो होगया आपका 10, अब निकालेंगे LCM, LCM कब तक निकालते हैं, जब तर संख्या एक न बच्चे, तो ये तो ये तो एक ही बच्चेगी, 2,1 जा 2, याने LCM होगया 10,2 जा 20, है ना, बेलकुल, HCF होगया 10, so LCM होगया 20, ठीक है दोस्तों, बात नम्मर का ratio दिया हुआ है, हाँ दोस्तों मैं ratio लिख देता हूँ, ratio दिया हुआ है 4 इस्टो 5, अनुपात जिसे बोलते हैं, 4 इस्टो 5 और उनका HCF दिया हुआ है आपको 7, है ना, 7, आप से पूछा जा रहा है कि नम्मर्स जो दोनों हैं वो find कीजिए, numbers find कीजिए, चलिए दोस्तों बताइए, क्या number होंगे, कैसे find कर सकते हूँ, आपके सामने यह दिया है, कुछ भी नहीं करना है, एक बार 7 को 4 सेंट करो, और एक बार 7 को 5 सेंट कर दो, तो 7, 4,028 और 7, 5,035 बस, खतम का, यही थे दोनों number, और आ गया आपके सामने, आ गया आपके सामने, बिलक हाँ, ठीक है, हाँ, और confusion क्लियर करना है, कि भाईया, 28 और 35 ही है यह number, यह यह answer होने चाहिए, तो क्या करो, 28 और 35 का LCM ले लो, ए सारी, HCF निकालो की कोशन में, HCF दिया हो था ना, तो 28 और 35 किस के table में जाते है, 7 के table में, 7, 4 से 28, 7, 5 से 35, अब 4 और 5 के किसी एक के table में जा आते हैं, तो खतम काम, आपका HCF हो गया, 7, यानि कि आपका जो answer निकला है, 28, 35, वो बिलकुल सही answer है, ठीक है दोस्तों, चलिए, आगे देखते हैं, फ्रेंट्स, जो जिसको लग रहा वीडियो तेज है, वो बिलकुल वीडियो को pause कर लीजिएगा, क्योंकि maths और reasoning, एसे topic ह कि अगर इसमें रुके, exam में भी अगर आप रुक गए, दो धाई मिनिट ले लिए आपने किसी question पर, तो समझ लेना कि आप fail हो गए, ठीक है, हाँ, बिलकुल, किसी भी question पर time नहीं लेना, नहीं आता है, तो आगे बढ़ो, दूसरा question solve कीजिए, ठीक है, हाँ, चलिए, अब देखते हैं, अगला सवाल, अगला सवाल है, कि दो नमबर का ratio दिया हुआ है, आपके सामने, ठीक है, मैं यहां से लिखते ता हूँ, दो आपको दिया हुआ है, 1 is to 3, ठीक है, 1 is to 3, क्या दिया हुआ है, 1 is to 3, आप से HCF भी दिया हुआ है, आपको और कि अच्छिए, वाप चलिए बताइए क्या answer होगा, दोनों नमबर बताने है, दोनों नमबर का ratio दिया हुआ है, और HCF दिया हुआ हुआ है, अब आप बताइए क्या कर लोगे, आप इस question में कुछ नहीं करना है, इस 11 को एक बार 1 से, और 1 बार 3 से into कर दो, तो 11 बंजा 11, 11 33, यही आपका answer हो गया यही वो दोनों संख्या हैं दोस्तों, हाँ दोस्तों, यही वो दोनों संख्या हैं जो आपको परिशान करती हैं थी, अब नहीं करेंगी, ठीक है, हाँ बिल्कुल, ठीक है, यही दोनों को आपको निकालनी थी, आपने निकालनी, चलिए, अगला देखते हैं, अब थोड़ कॉमा 2 की पावर 4 अब आप बोलोगे सर यह तो LCM की कोश्चन है कि हाँ यह LCM की कोश्चन है और इतना आसान है कि अभी बताऊंगा तो हसो के और बोलोगे सर अब यह कोश्चन एग्जाम में आ जाए बस एक सेकंड में सीधा आंसर करके सेकंड कोश्चन पर बोच जाएंगे ठीक है चलिए अब बताईए इसमें HCF ग्याद कीजिए HCF और LCM HCF और LCM बताईए क्या होगा इनका HCF और LCM बताईए क्या होगा 20 सेकंड का समदा उसके बाद मैं आपको समझाओंगा लगुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक दोनों बताईए देख लें दोस्तों देख लेते हैं बहुत ही आसान है देख लो दोस्तों बड़ा मता आने वाला है HCF निकालना है HCF तो देखो सबसे चोटी संक्या कुन सी है 2 पावर पावर देखनी है बस आपका यही आंसर हो जाएगा HCF हो गया 2 की पावर 2 टीक है अब आपसे पुछा था है LCM LCM देखो सबसे बड़ी पावर कुन सी है 2 की पावर 10 बस खतम काम आपको इस से या तो से कोशिन छोड के आ जाते हैं और जो बच्चे चोड़के आते हैं वो पास नहीं होते हैं और जो करके आ यह आराम से में पाटके नो फिर है 7 की power 5 फिर है 7 की power 10 फिर है 7 की power 10 फिर से 7 की power 10 फिर 7 की power 14 अब मेरेको LCF और LCM दोनों बताओ दो फटाओ अफट सबसे चोटा पावर देखनी थी सबसे चोटी पावर देखनी थी सबसे चोटी पावर देखनी थी तो वो थी 1 तो बस 7 आंसर हो जाएगा यानि 7 की पावर 1 लिख सकते हो नी भी लिखो के तू भी चलेगा LCM होता है सबसे बड़ा नम पावर 7 की पावर 14 यही आपका LCM हो जागा और यह हो गया आपका HCF इस कोशन का आंसर आपके सामने आ गया लेकिन कहानी में ट्विस्ट कहानी में ट्विस्ट है कि अगर पावर माइनस में हो तब क्या करोगे तो चलो देख लेते हैं गया ट्विस्ट के पावर माइनस वन, 2 की पावर माइनस 2, 2 की पावर माइनस 3 और 2 की पावर माइनस 5 चल ये दोस्तों आपके सामने क्यों और बता की equivalent बता दीजिए कि आब क्या करोगे आब आपको निकालना है HCF और LCM HCF और LCM अब बताओ माइनस में है पावर पावर माइनस मागे बस इत्ती गड़ बड़ गड़ और कुछ भी नहीं हुआ बता दीजे अब क्या करोगे 20 चेकन का समय है शुरू हो जाईए बिल्कुल चाहिए दोस्तों देख लेते हैं जो अब इसमें बड़ा नमबर होगा पाँच बड़ा नमबर है लेकिन माइनस का है तो फ्रेंड्स एक बात या देखना माइनस वन बड़ा होता है माइनस पाँच से जब संक्या माइनस में चली आती ना तो छोटा वाला नमबर बड़ा हो जाता है है ना छोटा वाला नंबर क्या हो जाता है बड़ा हो जाता है तो यहां पर 2 की पावर माइनस 1 LCM होगा और 2 की पावर माइनस 5 आपका HCF होगा ठीक है दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह कोशन समझ माया होगा अगला कोशन देता हूँ AC में एका इक और ताकि आप सब्सक्रावल एक से धमाके दर कोश्चन लेके आयोगा रोगा होगा सिए तेरह की पावर माइनस 9 और फिर 13 की पावर माइनस 12 चलिए दोस्तों बात दीजिए 13 संक्षा है माइनस 3, माइनस 7, माइनस 9, माइनस 12 HCF बताना है और LCM बताना इसमें कि क्या होगा बता दीजे दोस्तों HCF और LCM LCM बताए दोस्तों क्या अंसर होगा काफी आसान सवाल है शुरू हो जाए दोस्तों पांच सेकन गुर बच्छे आप लोके बाद चली देख लेते हैं अब HCF HCF क्या हो जाएगा 13 की पावर माइनस 12 और LCM क्या हो जाएगा 13 की पावर माइनस 3 आप लोगों को समझ मार चुका होगा उम्मीद दोस्तों कि कैसे आएगा यह आंसर है समझा चुका हो भी पहले वाली में चली अब नया कोशन एक और एक और नया कोशन जो भहुत बार पूछा जा चुका है एक्जाम में ठीके 2 अपाउन 5 कॉमा 6 अपाउन 7 कॉमा 9 अपाउन 2 कॉमा 4 अपाउन 3 अब आप से पूछाएगी क्या फाइंड करना है HCF बताईए अब आप से कोशन में पूछाएगी इस कोशन में HCF बताईए दोस्तों तो अब आप क्या करोगे ये तो बटे में आगई संख्या यहां तो परेशान कर दिया इसने अब क्या करें तो दोस्तों बहुत आसान है जब कोशन में HCF पूछा हो तो उपर वाले का HCF निकालना और नीचे वाले का LCM बात समझ माई और उल्टा याद रखने की दोरोती है बस सिधा सिधा याद रख लो कि अगर कोशन में जो पूछा है वो उपर वाले का निकालना होता है जो भी पूछा है वो उपर वाले का और नीचे वाले का जो बच्चे को HCF के अपोजिट के हो तो LCM तो नीचे वाले का LCM मतलब जो भी पूछा है कोश्चन में वो उपर वाले का निकालते हैं तो 2, 6, 9, 4 ऐसे किसी टेबल में जाता है आप लोग मुझे बताई आप लोग में को बताई आन्य का रिल्यकर यहां आपको बताय कैसा निकालता है ठीक है ऐसा संख्या जो इन सब के table में आता हो एक बार में तो नहीं आता है इसा कोई सा number नहीं होता है ठीक है अब वन आप ले लिख लिए को कुछ नहीं होता तो वन होता है अब नीचे वाले का निकालना है आपको LCM है न और तीनों ही number prime number है द्यान से देखो, तो आपको कुछी नहीं करना है, आपस में इसका इंटू कर दो, तो 5 7 जा 35, 35 2 जा 70, 73 जा 210 या आपका आंसर हो गया दोस्तों, इस कोशन का HCFA 1 upon 210, जो भी पूछा हो, आपको उपर वाले का निकालना है, और नीचे वाले का बचा हुआ, ठीक है, बात समझ म चलिए, अगर LCM पूछा होता तो क्या करते दोस्तों, मैं फिर से यही कोशन लिख देता हूँ, ठीक है, यही कोशन लिख रहा हूँ, हाँ, बिल्कुल बताई, अगर यही कोशन होता हूँ, इसमें LCM पूछा होता, आप लोगों confusion दूर हो जाएगा पूरा, अब LCM पूछ चलिए ना दोस्तों, भूदबार करवा चुका हूँ, मैं 2694 का LCM लोगे तो 36 आएगा, और नीचे वाले का क्या लेंगे, HCF, याने महत्तम समावर तक निकालना है, 5, 7, 2, 3 का, तो क्या 5, 7, 2, 3 किसी एक के टेबल में जाते हैं, नहीं जाते, प्राइम नमबर हैं, तो बट इस खुब करोगे, कल जो मैं कोश्चन्स लाने के आला हूँ, वो बहुत जादा धमाकेदार कोश्चन्स है, आप लोग बने रहे ना, लाइफ फ्रेंड्स, अकल किलास में, ठीक है दोस्तों, और आखरी तक वीडियो को देखने के लिए, फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच, औ और वीडियो को पसंद आया हो, तो लाइक कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर कीजिए, फ्रेंड्स, और आप चाहते हैं किसी टॉप्रिक पर हम आप लोगों के लिए वीडियो बनाएं, तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, दोस्तों, और सबसे इं आपके मोबाल पर सीधे मिलें, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल की क्लास में, जैश्र महाकाल